New time god task की दावेदारी में यहाँ चाहत पांडे को लगा सबसे बड़ा झटका। चाहत पांडे की एक गलती जो है काफी ज्यादा महंगा पड़ चुका है दोस्तों, जिसकी वजह से चाहत पांडे अब हो सकती हैं शो से बाहर, शो से एलिमिनेट। अगले दो हफ्तों में ऐसा हो सकता है। आइए आप सभी दर्शकों को बताते हैं दोस्तों आज के खास रिपोर्ट में यही बात। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel quick TV news को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले क्विक टीवी न्यूज को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों, तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। बिग बॉस के घर के अंदर बिग बॉस के जो सुर है वो बदल चुके हैं पिछले सीजन्स के मुताबिक इस सीजन में। पिछले सीजन्स में यह कहा जाता था बिग बॉस के मेकर्स के द्वारा कि इंडिविजुअल खेलो, इंडिविजुअल खेलो, इंडिविजुअल खेलो। इस बात का नारा जो है हमेशा से ही बिग बॉस के मेकर्स लगाते थे। लेकिन इस बार क्या हो रहा है, इस बार यह बात बोला जा रहा है कि ग्रुप में खेलो, ग्रुप में खेलो, ग्रुप में खेलो, और चाहत पांडे को भी यही हिदायत दी। अब ऐसा क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि चाहत पांडे को बिग बॉस के मेकर्स पसंद नहीं कर रहे हैं। चाहत पांडे अकेले खेल रही है, सोलो खेल रही है और वो एक सॉलिड वुमन के रूप में निकलकर सामने आ रही थी। अब मेकर्स इसे चाहते नहीं है ना, मेकर्स चाहते हैं ईशा को उस रूप में देखना चाहते हैं, अपनी लाडली को उस रूप में देखना चाहते हैं जिस रूप में चाहत पांडे निकलकर सामने आ रही थी। इसलिए नैरेटिव ये सेट करने की कोशिश कर रहे थे कि चाहत तुम ग्रुप में खेलो, तुम सोलो मत खेलो। अगर सोलो खेलती वो तो बहुत ही अच्छे से अच्छी प्लेयर बनकर निकलकर सामने आ जाती। और ईशा जो कि कुछ भी नहीं कर रही, चुगलियां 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 ही कर रही है 24 घंटे, उनको जो है वो मतलब पूरी तरह से यहां पर एक अच्छा कंटेंडर के रूप में निकालना चाहते थे। बिग बॉस एक रियलिटी शो है, लेकिन इसमें रियलिटी नाम की चीज अब रह नहीं गई है दोस्तों। और नाइंसाफी जो है नए टाइम गॉड टास्क में भी यही देखने को मिला, दावेदारी की जो टास्क है उसमें भी यही देखने को मिला। अब यहां पर चाहत पांडे जो है यहां रजत पर भरोसा करती है। रजत पर, पर भरोसा वो करे भी क्यों ना करे, रजत को भैया उसने टाइम गॉड बनाया था, साथ ही साथ यहाँ दिग्विजय को उन्होंने टाइम गॉड बनाया था, लेकिन ये दोनों मुश्तंडे जो हैं धोखा देते हैं और पुराने टाइम गॉड होने का फायदा उठाकर यहाँ पर नया टाइम गॉड चुनने वाले टास्क में यहाँ पर चाहत पांडे को धक्के मारकर बाहर कर देते हैं, इस टास्क से धोखा दे देते हैं। अब यहां पर चाहत पांडे की गलती कहां आई? चाहत पांडे जैसा पहले खेल रही थी वैसा ही खेलना चाहिए था, किसी पर भरोसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि ये घर ही, ये घर ही आ, मतलब ऐसा है, दोस्ती इस पर किया ही नहीं जा सकता। आज चाहत पांडे की हालत जो हुई है ना, वो ना घर की हुई है ना घाट की हुई है। और इसकी सबसे बड़ा जिम्मेदार जो है बिग बॉस के मेकर्स खुद हैं, क्योंकि बिग बॉस के मेकर्स ईशा को सपोर्ट करने के चलते चाहत पांडे का गेम जो है पूरी तरह से खराब किए जा रहे हैं। चाहत पांडे का खेल को पूरी तरह से खराब करा मतलब किया जा रहा है मेकर्स के तरफ से। अब ये गलती हो गई, अब चाहत पांडे अगले हफ्ते टाइम गॉड भी नहीं बन पाएगी, मतलब इस हफ्ते तो टाइम गॉड ही नहीं बन पाई, लेकिन अगले हफ्ते भी बने या ना बने इसकी कोई वारंटी नहीं। नॉमिनेशंस में वो लगातार आ रही हैं, इस हफ्ते नॉमिनेशन से वो सेफ हैं। इस हफ्ते तो सारा जाएगा या तो बग्गा जाएगा, लेकिन यहां बताना चाहते हैं दोस्तों, नॉमिनेशन में अगर आती हैं और जिस तरह से परफॉर्मेंस उसका कमजोर किया जा रहा है, हो सकता है कि ऑडियंस उन्हें वोट ही ना करे, ऑडियंस उनको वोट करने के लिए अपना मोबाइल ही ना उठाएं और ऑडियंस जो है वो बाहर कर दे, क्योंकि इस बार तो रियलिटी शो रह नहीं गया Bigg Boss 18, पूरी तरह से बायस्ड शो है, पूरी तरह से अपनी चुगली गैंग को सपोर्ट कर रहे हैं, अपने फेसेस को सपोर्ट कर रहे हैं बिग बॉस के मेकर्स। ये सबसे बड़ी गलती मेकर्स के तरफ से है, जिस वजह से टीआरपी भी नहीं आ रही है और चाहत पांडे के साथ गलत कर रहे हैं। और चाहत पांडे जो है उस चक्रव्यूह में फंस फंस कर, फंस फंस कर, फंस फंस कर, दूसरों पर विश्वास कर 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 अपना जो एक अच्छा खेल लेके जा रही थी उस खेल को भी उन्होंने बिगाड़ लिया। तो ये चीजें जो हैं वो निकलकर सामने आ रही है दोस्तों Bigg Boss 18 के घर के अंदर से। सो कितने ज्यादा आप हैं एक्साइटेड इन सभी चीजों को देखने के लिए, कमेंट के जरिए आप हमें ये बात जरूर बताएं।